अलू अर्जुन स्टार ब्लॉकबस्ट फिल्म पुश्पा के सीक्वल पुश्पा 2 मच अवेटड फिल्मों में से एक हैं। इस मूवी का फैंस को बेसबरी से इंतजार है। ये फिल्म अभी रिलीज भी नहीं हुई है और दावे की ये जा रहे हैं कि ये इंडियन बॉक्स आफिस सभी रिकॉर्ड तोड़ सकती है। कहा जा रहा है कि ओपनिंग दे से लेकर लाइफटाइम कलेक्शन तक पुश्पा 2 हर रिकॉर्ड का धराशाई कर सकती है। इस बीच मेकर्ज ने फिल्म के नए पोस्ट के साथ इसकी रिलीज डेट भी अनाउंस कर दी है। दरस मेकर्ज फिल्म के लिए फैंस की एकसाइटमेंट को बढ़ाने के लिए लगातार नए स्ट्रेटजी का इस्तिमाल कर रहे हैं। वहीं दशहरा के त्योहार के मौके पर मेकर्ज ने पुश्पा 2 का नया पोस्ट जारी किया था। नए पोस्ट के साथ मेकर्ज ने ये अपडेट भी दिया था कि फिल्म ट्राक पर है और 6 दिसंबर को रिलीज होने वाली है। इसी के साथ मेकर्स ने उन सभी अफवाहों को भी खारिज कर दिया जिनमें कहा जा रहा था कि ये फिल्म अगले साल रिलीज होगी हाला कि अब तारीक फाइनल होती देख रही है लेकिन कुछ अफवाही ये भी फैली हुई है कि फिल्म के मेकर्स पुश्पा दो को एक्चुवर रिलीज से एक दिन पहले रिलीज कर सकते हैं रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म गुरुवार पांच दिसम्बर को आ सकती है किया है वही अगर पुश्पा दो का पेड प्रिव्यू होता है को तो फिल्म के पास बंपर 175 करोड की ओपनिंग करने का मौका होगा पूरे देश में ओन ग्राउंड क्रेज और एकसाइटमेंट के बीच ये फिल्म अकेले पेड प्रिव्यू के जरिये 15 करोड या उससे भी ज़्यादा का कलेक्शन कर सकती है वहीं ते तारीक के दिन 6 दिसंबर को फिल्म अकेले तेलगू राजियों और हिंदी ब्याट से 140 करोड की कमाई करने की क्षमता रखती है इससे इसका कलेक्शन पेड प्रिव्यू और ते तारीक पर हुई कमाई 155 करोड या उससे ज़्यादा होगा बाकी के 15 या 20 करोड ये साउत राजियों से आसानी से कमा सकती है इसलिए अगर पेड प्रिव्यू आयोजित किये जाते हैं तो पुश्पदो को भारतिय बॉक्स ओफिस पर शुरुआती दिन में 175 करोड की कमाई दर्ज करने का मौका मिल सकता है जो वाकई एता ही साख होगा अब तक आरारार 134 करोड के नेट कलेक्शन के साथ भारत में सबसे बड़ी ओपनिन करने वाली फिल्म है झाल झाल